हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की noise color fit, pulse to max, smart watch में आप लोग stop watch को कैसे use कर सकते हो अगर आपके पास एक noise color fit, pulse to max, smart watch है और इस watch में आप लोगों को stop watch को use करना है ठी गाइस stop watch कौन सा वाला होता है जहाँ पर जो इस second यहाँ पर चलता रहता है अगर आप लोग running कर रहे हो तो कितने second में आप लोग आपके destination है वापर पहुँच गये हो उसको आप लोग stop watch को use करके जो आप लोग देख सकते हो कि कितना second लगा या कितना minute लगा तो कैसे आप लोग जो stop watch को use करोगे गाइस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिएगा इस वीडियो को start करते है stop watch को use करने के लिए आपको सबसे पहले तो आपने इस home screen में आना है जो यह आपर click करते हैं आपको यह home screen मिलता है इस पे आना है और इस पे आप लोगो को इस button पे click करने है ठीग गाईस यह जो एक button दिया गया है इस button पे आप लोग एक बार click कर दीजिए click करते हैं यह आपर एक option देखने को मिलेगा इस clock का तो इस clock के option पे click करेंगे click करने के बाद यह आपर एक option होगा इस stop watch का देख सकते हैं तो इस stop watch के option पे click करेंगे click करते हैं यह आपर start का option है ठीए guys अगर आप लोग start पे click कर दोगे तो देख सकते हैं यह आपर second जा रहा है अभी आप लोग रनिंग कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो डेस्टिनेंस से पहुच होगे पूश कर दीजे वह पर आप लोग देख सकते हो कि 9 सेकंड कितना मिली सेकंड या पर आप लोगों को लगा है ठीक है गईस और रीसेट पे क्लिक करने से ये रीसेट भी हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने noise color fit pulse to max smart watch में आप लोग stop watch को use कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलता है कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के ए बाइ बाइ